क्या आप भी अपने पैसे को ऐसी जगह इन्वेस्ट करना चाहते हो जहां से आपको हर महीने कुछ ना कुछ income आती रहे? तो आप ऐसा कर सकते हो। और मैं बात कर रही हूं post office monthly income scheme के बारे में। अगर आप इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको हर महीने कुछ ना कुछ अमाउंट मिलता रहेगा। बस इसमें आपको पांच साल के लिए लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना पड़ेगा और उसके बाद हर महीने आपके पास income आती रहेगी। अब इसकी सारी इंफॉर्मेशन आज आपको इस वीडियो में मिलेगी। मैं आपको बताऊंगी कि इसका मैच्योरिटी पीरियड कितना है, साथ ही आप मैच्योरिटी पीरियड से पहले पैसे निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते, इसका क्या इंटरेस्ट रेट रहा है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आज हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। तो जैसा कि हम बात कर रहे हैं post office monthly income scheme के बारे में, इस स्कीम में कौन-कौन इन्वेस्ट कर सकता है, कौन-कौन खाता ओपन कर सकता है, क्या हम जॉइंट अकाउंट खुलवा सकते हैं या फिर नहीं खुलवा सकते, क्या मैच्योरिटी पीरियड रहता है, मैच्योरिटी पीरियड से विड्रॉल कर सकते हैं नहीं कर सकते। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैं आज आपको बताने वाली हूं कि कौन इसमें अपना अकाउंट ओपन कर सकता है। अगर आप अडल्ट हो तो आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए। अगर आप 18 प्लस हो तो आप अपना अकाउंट खुलवा सकते हो। साथ ही इसमें आप अपना जॉइंट अकाउंट भी ओपन करवा सकते हो और वो जॉइंट अकाउंट तीन लोगों का भी हो सकता है, दो लोगों का भी हो सकता है। और आप गार्जियन माइनर के बिहाफ पर भी अकाउंट ओपन करवा सकते हैं और साथ ही अनसाउंड माइंड के बिहाफ पर भी आप अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, यानी कि जो माइंड से डिसेबल है उनका भी खाता खुल सकता है। और अगर माइनर की उम्र 10 साल से ज्यादा की है तो वो अपने नाम पर खाता खुलवा सकता है। सेकंड पॉइंट है डिपॉजिट, यानी कि हम कितना अमाउंट डिपॉजिट करें, कैसे अकाउंट खुलवा सकते हैं। तो आपको Post Office जाना है तो आपको सबसे पहले अपनी केवाईसी डिटेल्स वहां मांगी जाएंगी, तो आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड सारी चीजें लेके जानी है। साथ ही मिनिमम अमाउंट की बात करें तो मिनिमम अमाउंट है हजार रुपए और मैक्सिमम अमाउंट है नौ लाख रुपए। और इसमें एक ही बार में आपको लमसम अमाउंट डिपॉजिट करना होता है। आप हजार रुपए डिपॉजिट करो या फिर दो हजार रुपए, पांच हजार रुपए या पूरे नौ लाख रुपए। साथ ही जॉइंट अकाउंट की अगर हम बात करें तो जॉइंट अकाउंट में सिर्फ पंद्रह लाख रुपए जमा हो सकते हैं। अगर जॉइंट अकाउंट मान लो तीन लोगों का है तो उसमें वो पंद्रह लाख जमा कर सकते हैं एक साथ लमसम अमाउंट, यानी कि पांच पांच लाख तीनों में। और जैसे कि दो लोग हैं तो दस लाख अगर वो लमसम अमाउंट जमा करते हैं, यानी कि पांच पांच लाख, अब एक पर्सन जो है वो नौ लाख की लिमिट एक पर्सन को मिली है तो वो एक और अकाउंट ओपन करा सकता है चार लाख का। यानी कि अगर उस इंसान ने जॉइंट अकाउंट में ओपन कराया है पांच लाख का और दूसरा अकाउंट ओपन कराया है सिंगल जो कि उसके नाम पर है वो चार लाख का, तो टोटल अमाउंट कितना हुआ नाइन लाख का, और ये मैक्सिमम लिमिट है। या फिर यहाँ दोनों ही मिलकर आठ लाख का अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है post office monthly income scheme की जो इंटरेस्ट रेट है अभी क्या चल रही है। एक जनवरी 2024 से इसका इंटरेस्ट रेट जो है वो 7.4% है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक लाख रुपए लमसम अमाउंट जमा करते हैं तो ऐसे में एक लाख के अकॉर्डिंग 7.4% पूरे साल में आपको सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपए इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कि मंथली आपको कितने मिलते जाएंगे, छह सौ बीस रुपए, और ऐसे ही पूरे साल में आपको सात हजार चार सौ रुपए मिलेंगे। अब आपको इंटरेस्ट कब मिलेगा, तो जब आपका मंथ कंप्लीट होगा तो ऐसे में इंटरेस्ट आपका ट्रांसफर कर दिया जाएगा सेविंग अकाउंट में, और फिर आप उस अमाउंट को सेविंग अकाउंट से क्लेम भी कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, या फिर अगर आपको नहीं कर रहे हैं तो आपके सेविंग अकाउंट में रह सकते हैं। अब आप ये सोच रहे हो कि हम उसको क्लेम नहीं करते, ऐसे में उस पर पावर ऑफ कंपाउंडिंग होगी, तो ऐसा नहीं है, उसमें कोई भी इंटरेस्ट एड ऑन नहीं होगा। तो अगर आप इन पैसों को सेविंग अकाउंट में रखते हैं तो सेविंग अकाउंट का जो इंटरेस्ट रेट है फोर परसेंट उसके अकॉर्डिंग आपको मिल सकता है। अब मान लीजिए आपने खाता खुलवाया अट्ठाईस जनवरी को, तो ऐसे में आपका जो इंटरेस्ट आपके सेविंग अकाउंट में कब ट्रांसफर होगा, सत्ताईस फेब को, यानी कि जैसे ही मंथ खत्म होगा आपका इंटरेस्ट जो है वो ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और ये डेट अगले पांच साल तक फिक्स रहेगी, आपको इसी डेट पर इंटरेस्ट मिलता रहेगा हर महीने, क्योंकि मैच्योरिटी पीरियड जो है वो पांच साल तक के लिए है। अब जो Monthly Income Scheme का जो इंटरेस्ट है वो आप अपने Post Office के किसी भी सेविंग अकाउंट में ले सकते हैं, और ये अकाउंट सिर्फ Post Office में ही आप खुलवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप सेविंग अकाउंट कहीं और खुलवाते हैं तो वो फायदा आपको नहीं मिलेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है, इंटरेस्ट जो होगा वो टैक्सेबल रहने वाला है डिपॉजिटर्स के हैंड में, यानी कि जो पैसा इंटरेस्ट के फॉर्म में आपको मिलेगा वो टैक्सेबल होगा। और ये कब होगा, अगर आप टैक्स स्लैब में आते हो तो। इंडिया के अंदर साल में अगर आप पांच लाख से कम कमाते हो तो ऐसे में आपका टैक्स फ्री हो जाएगा, यानी कि अगर आप पूरे साल में जितना कमाते हो वो अमाउंट और साथ ही जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा इस स्कीम के जरिए वो मिला के अगर आपका अमाउंट पांच लाख से कम बनता है तो ऐसे में आपके जो टैक्सेस होंगे वो फ्री हो जाएंगे। और अगर आपकी income पांच लाख से ज्यादा होती है तो ऐसे में आपके ऊपर तीस परसेंट का टैक्स लगता है और ये income के ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही ये जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा इस पे कोई टीडीएस भी कट नहीं होगा, क्योंकि टीडीएस जब कट होते हैं वो ऑटोमेटिकली कट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर टीडीएस भी कट नहीं होगा। अब जो मेन पॉइंट है कि क्या हम मैच्योरिटी से पहले बीच में हम अपना अमाउंट विड्रॉल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो जब आप अकाउंट ओपन करवा रहे हो वो पहली साल आप विड्रॉल नहीं कर सकते, आप दूसरी और तीसरी साल में पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, लेकिन आपके प्रिंसिपल अमाउंट पर टू परसेंट का डिडक्शन होगा। यानी कि अगर आप एक लाख रुपए लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं और उसके बाद दूसरी या तीसरी साल में वो अमाउंट विड्रॉल करते हैं तो उस पर टू परसेंट का डिडक्शन, यानी कि आपको टोटल अमाउंट नाइंटी एट थाउजेंड रुपीज मिलेंगे। और यहीं अगर आप पैसा चार से पांच साल के बीच में निकालते हो तो आपके प्रिंसिपल अमाउंट पर वन परसेंट का डिडक्शन होगा, यानी कि अगर आप एक लाख रुपए जमा कर रहे हैं तो ऐसे में आपको नाइंटी नाइन थाउजेंड रुपीज मिलेंगे। और अगर आप पांच लाख कर रहे हो तो पांच लाख के हिसाब से एक परसेंट हो गया आपके पांच हजार रुपए।
रुपए। तो मैच्योरिटी जो रहती है वो आपकी पांच साल तक रहेगी। पांच साल से पहले आपको कोशिश ये करो कि आपको पांच साल से पहले नहीं निकालने, क्योंकि इससे आपका ही नुकसान है। यहाँ एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर पांच साल से पहले अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है तो ऐसे में उसी समय पर यह अकाउंट बंद करवा दिया जाएगा। साथ ही जितना भी अमाउंट है उसके अकाउंट में वो सारा रिफंड हो सकता है, जो नॉमिनी होगा वो ले सकता है या लीगल हायर होगा वो। तो ये थी पूरी इंफॉर्मेशन कि कैसे आपको डिपॉजिट करने है, कितना मिनिमम अमाउंट है, कितना मैक्सिमम अमाउंट है, पूरा लमसम अमाउंट आपको जमा करना है। मंथली आपको इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग पैसे मिलते रहेंगे जो कि 7.4% है। साथ ही अगर आप थोड़ी सी चालाकी करते हैं, आप सोचते हैं कि 9 लाख से 10 लाख जमा कर देते हैं उस पर इंटरेस्ट रेट मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। आपका जो अमाउंट है वो ट्रांसफर करा दिया जाएगा सेविंग अकाउंट में। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। काफी लोगों को स्कीम्स के बारे में जानकारी तो हो जाती है कि ये स्कीम है, ऐसा नाम है और इतना फायदा हमें मिलेगा, लेकिन उसकी प्रॉपर इंफॉर्मेशन लोगों को पता नहीं होती और वो ऐसे में पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपको उन्हीं स्कीम्स में इन्वेस्ट करना है जिसको आपकी पूरी नॉलेज है। मान लो अगर आपके आसपास वाले लोग बोल रहे हैं इस स्कीम में इन्वेस्ट करो, इस फंड में इन्वेस्ट करो, 20 दिन बाद डबल हो जाएगा, 30 दिन बाद डबल हो जाएगा, तो आपको ऐसा नहीं करना है, किसी के कहने पर इन्वेस्ट नहीं करना है। साथ ही काफी स्कैम्स और फ्रॉड भी चल रहे हैं, तो उनसे भी आपको बच के रहना है। अब आपकी जो इस स्कीम से मंथली income आती रहेगी, आप उसे सही जगह इन्वेस्ट भी कर सकते हो। और मैं बात कर रही हूँ Stock Market की। आज के टाइम पर हर कोई स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहा है, तो आप भी स्टॉक में इन्वेस्ट करना चालू करो और आप स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो, म्यूचुअल फंड एसआईपी करा सकते हो और एसआईपी आप 500 से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी इन्वेस्टिंग चालू करें और इसके लिए आपको डीमेट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में मिल जाएगा। साथ ही रेफर एंड अर्न के जरिए भी कमा सकते हो। तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर कर देना। तो अगर आपको ऐसी ही और स्कीम्स के बारे में जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसी और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें और अपने दोस्तों और फैमिली को ये वीडियो जरूर शेयर करना। Thank you so much.